और आज हम समझते हैं यह चीज कि हमारे अंदर पावर कितना है, हम मानो जाती के अंदर कितनी जादा छमदा है, कहा जाता है कि मानो जाती जो चाहे वो कर सकता है, जो चाहे वो हासिल कर सकता है, तो आखिर कैसा वो मानो जाती होता है कि जो चाहे वो हासिल कर सकता है, हमसे एक इस चीज को आदम समझते हैं पढ़िया से इसको एक कहानी के द्वारा बड़ा इंट्रेस्टिंग कहानी है इसके द्वारा आप समझेंगे बहुत मजाएगा कहानी कुछ ऐसा है कि एक वैपारी था कि और वैपारी कि कि भार उट लेकर इरगिस्तान में जा कि इतने उट लेके कि में इसके सहसे एक नौकर उसका गsystem तो लेक है रहे थे तो रहिग तो मिनका थोड़ा पानी मिलता हमोट्र के राी मगशें चुनल यह प्यांङूंब तो मालिक का नोकर को ले जाके बानने के लिए चला गया कि नोकर वहाँ पहुंचा जानवर बानना जाता है वहाँ जाकर तो दंग रहा गिया यह चीज़ देखे कि वहाँ पर खुलता इगारा था उठे उचे पास कितने थे अब समस्य यह है कि भाईया हम कैसे बाढ़ देते हैं अब हम क्या करें हमारे पास 12 हुट है और 12 फूटा है तो 11 फूट को बाढ़ दिया, 12 में उट के साथ क्या करें बड़ा सोचा फिर उसके दिमाग में एक आइडिया है वो जूट मूट का एक पंथल लाया और उसके सामने उट के सामने जमिन में ठोपने लगा तो उट को यह लगा कि मेरे लिए भी फूटाट होगा जाए और फिर रसी को बोल बोल किया तो वहां पर बैठ गया बाकि एगराओं उट की तरह सुबह हुआ मालिक आया और मालिक ने तिगारा उट को कोला सब उटके खड़े होगे अब बार हम उट तो खुटा में बना नहीं तो उसको कोले कैसे मालिक बहुत कोसिस कर रहें उटहने का नहीं बाक उन्वाक यह यह दिमांग में रहें इसको तुम जूट मूट का बांद् deze तो फिर उसने जूट मूट कर खोला वहीं पर खड़ा हुट तो कहानी का यह मतलब है कि यह जो बाराहमा उट है ना तो हम जो 90% लोग होते हैं उसी बाराहमे उट की तरह होते हैं अगर वो बाराहमा उट रात में चाहता तो क्या करता जहां चाहें वहां बाख सकता है फुला पुरा मैदान है जो चाहें वो लेकिन उसको क्या लगा कि वो बधा हुए उसी पारह में उट की तरह हम लोग होते हैं जो नपय प्रतिसक्त लोग होते हैं जिनको हमेशा लगता है वो बदे हुए अब यह हो सकता है हमें हमेशा लगता हो कि हम नसे से बदे हुए यह हम इसको नहीं छोड़ सकते हैं लेकिन नसे से हम कैसे बदेवे सही में बदेवे नहीं हैं मांसिक रूप से बदेवे अगर सौ में नसामुक्ति के केंद्र के कारण अगर सौ में कोई एक इनसान भी नसा छोड़ सकता है तो क्या वो 99 लोग नहीं छोड़ सकते हैं दिक्कत यह है कि वह 99 लोग चाहते ही नहीं है उनको हमेशा लगता है कि वह बदे हुए आपको लगता हम गरीब आमली में जनम लिए तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपको यह लग रहा कि हम मालसिक रूप से उसी उट की तरह लेकिन रियालेट कि आप यह काम नहीं कर सकते हैं इसका मतलब यही हुआ कि आप उस बारह में उट की तरह बदे हुए आप लगता है कि नसे से अम ना बाहर निकल पाएंगे हमसे कुछ नहीं हो पाएगा हम नहीं कर पाएंगे तो किसी चीज़ की कमी थोड़े है आत पैर आख सब कुछ आप अब आप कि लागज़ गजान देकर सकते नहीं कर सकते अज़्यरों लेकिन आप जिस फिल्ड में है उस फिल्ड में बहुत है कि अलग है अलग है कि नहीं है बहुत चीज़ा आपसे बहुत पीछे हैं लेकिन उनको लगता है को महारती है वह महारती है है अभी मोवी करके और उसके एरो जहें बहुत जाद आदनीं किया है तो उनको उनसे जब पूछा गया तो उन्होंने बस इतना कहा कि सबसे पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि आप फुद हीरो हैं तब लोग आपको रिस्पेक्ट करेंगे क्योंकि उनकी सकल जैसे बहुत लोग का सकल है बहुत लोग का उस तरह से सरी उनसे जादा तगड़ा तगड़ा है लेकिन मानसिक रूप से यहां से अगर आप सोच लेते कि आप उप कर सकते तो आप कर लेंगे दिक्कत क्या है कि जो बहुत जादा हैंसे में उसको लगता हम कुछ नहीं कर पाएंगे वह यह नसा लेके पड़े रहेंगे फिर जीवन वही देगा जो आप मांगते हैं महुत लोग को रखता है हम गरीब का हम कुछ नहीं कर पाएंगे तो तो कभी भी अगर आपको लगे कि हम नसा नहीं छोड़ सकते हैं आप समझें कि उसी बार हमें उट की तरह बने जो जुट मुट का बने आपको लग रहाए कि आप उसे नहीं मुक्ति पाप आँग星 वापसे रह जाएंगे ओर जब यह सोचेंगे तब उसी अमेसा हपसे ही रहे जैसे अम आपको कहें कि आपको भारतिय टीम के लिए सबसे बहतरी प्लेयर सेलेक्ट करना है इसके लिए हम आपको अगर बनाते हैं आफिसर तो आप कैसा प्लेयर सेलेक्ट करेंगे उसके अंदर क्या-क्या खुबिया होनी चाहिए बताइए सरीर कैसा होना चाहिए हाइड कैसी होनी चाहिए सरीर तगड़ा होना चाहिए और बहुत मजबूत होना चाहिए सरीर के अंदर नसा ना करता हो हिस्ट कुछ रहे है हां यह सब सारे पुन होनी चाहिए होने चाहिए लेकिन आप एक ची जानके दंग रहे जाएंगे कि आप जिसको क्रिकेट का भगवान कहा जाता है सची जब वो खेलने गए तो ना उनकी हाइट थी ना ताकत था ना बहुत expert थे उलिचे बहुत बड़े बड़े expert क्या वेक एट है लेकिन के मन में क्या था कि हम बहुत बढ़िया किरिकेट खेल सकते हैं उनके पास क्या था सिर्फ एक अभ्यास था कि हम प्रैक्टिस करेंगे बहुत अच्छा क्यलिए जब पहली बार क्रिकेट खेलेंगे उनको चोट लगा सब्ही जितने भी प्लेयर थे सब के काम करो तुम जा के अराम करो उनको चोट लगया तुम नहीं केल पाऊगे उन्होंन अजिए अंदर कोई टालेंड निए सबसे छोटे सबसे यान दुबले पतले उस समय के प्लेयर जाते ही कितने हैभी यह रहते थे लेकिन उन लोगों के बीच में भी रहके भगवान बनना क्रिकेट का यह क्या है यह बस सोच है उनका उन्होंने सोचा हम कर सकते हैं तो उन् वह चोटी सी समस्या का है कि हमको लगता है वह या कि हम इस lenses बढ़े हुए हैं हम बहुत तरह के बहाने बनाएंगी सरियस अरक सबक्राइब यह सरय यह दिक्कत अप सुनें गैसे पढ़ते भी होंगे तो विल्पावर स्ट्रॉंग होना बहुत जलूदी है जिस समय अगर आपका विल्पावर स्टॉंग है कि हाँ हम लाइप में कर सकते हैं हमसे कुछ जो चाहें वो कर सकते तो आप कर लेंगे क्योंकि आज के समय जो आपके फिल्प में एक्सपर्ट है वह शुर्वात जब क्या हो तो भी नौ सुखिया हो लेकिन उसने क्या क्या प्रियास करते रहा कोसिस करते रहा वह एक्सपर्ट हो गया तो नसा छोड़ना कोई बड़ी बात नहीं है अगर आप चाहेंगे तो छोड सकते हैं बस उस माइंडसेट से आपको बाहर निकलना है कि आप बाहरों में उठ है जिस दिन अगर आप निकल गए आपसे भी ज़्यादा ज़्यादा नसा करने वाले लोग छोड़े हैं बहुत अच्छा लाइप इंजवाई कर रहे हैं कि हमको इसी में मजा आने लगता है या कोई दबाव घर नहीं है अराम से पड़े रहो कहीं घंडार कहीं नाले में पड़े रहो सो हो हो मस्तिर से जीवन तो कठी रहा है स्थी बात है जीवन तो कट जाएगा लेकिन कम तक वह जीवन जीने का मतलब जो जीवन को काट ऐए तक पिर जीवन जीने का चीह जीवन का और कि बाव और खोने और दिन और काम ना करें सबैमर और जो निर्जीव चीज उसमें अंतर क्या रहे है यह अंतर नहीं रह गया कहां जाता है अगर आपको यहां पर नसाई करना रहता तो बगवान नहीं कहते कि भाईया यहीं खाव पियो रहो काहें जा रहे हो ज़ा धर्टी पे बोज बढ़ाने के लिए यहां पर कमी है इसके पास तो सब कुछ है तो दर्टी पे आए तो कुछ अच्छा कीजिए समाज के लिए समादान बनिये समाज के लिए कुछ बढ़िया कीजिए समाज आपको रिस्पेक्ट देगा रिस्पेक्ट किसी से आपको छिनना नहीं पड़ेगा, लोग आक देंगे आपसे लकिन छिनने जाएगा तो बहुत कुछ नहीं छिन पाईगा अगर किसी को डराद आपका इजत चाहिएगा ना पाना बहुत थोड़ा बहुत मिलेगा बहुत आपके करोद सर खराब चीज़ तो करोद हमेशा खराब ही रहा है क्योंकि कि प्रोद में क्या होता है कि जब हम प्रोधीत होते हैं तो जो अच्छी चीज़े भी होती वह भी खराब हो जाती तो जिसे हम अपने पिता से अगर चिला के बात करें, तो हमारे पिता क्या करेंगे, कभी बात सुनेंगे, लेकिन वही प्याट से बात करेंगे, तो सुनेंगे, इससे पहले क्लास में भी हमने आपको बताया था कि जो पुरूद होता है, वो जलती हुए कोईले के समाने है, अगर किसी पी आप पुरूदी थे तो इसका मतलब आप जलता हुआ कोईला हाथ में पकड़े हुए हैं और कहरे भाईया तुम जब आओगे चला के मारेंगे चला के मारेंगे तो तुमको पता चलेगा जलन क्या होता है लेकिन इतने देर तक जलेगा को हम जलेंगे अंदर अंदर जलते रहेंगे अंदर अंदर परिसान रहेंगे तो कुरूद के साथ होता है कि जब हम कुरूद कर लेते हैं तो सामने वाले का नुकसान हो लिखना नुकसान बहुत होता है कुछिस यह करना है कि क्रूद ना करे। थोड़ा बहुत तो भूत आई गाई इंसान में पूसिस यही करना है कि सामने वाले पर कुरोद ना करें तो नुकसान अपनेंगे अब जिसे यहां से जाएंगे घरवाले किसी ने कह दिये कि तुम तुम्हारे करन इतना अपरा नुकसान होगा अब आप कहेंगे अच्छा ठीक अभी गुसा दिला है अभी हम बताते तुम्हारा नुकसान फिर जाके पीना खाना सुरू कर देंगे पुरूद को आया कुछ समय के लिए फिर घरवालों को पता चलेगा फिर आपको कहीं न कहीं भेज लेंगे तो चार मेना पाँच मेने किसका अभरवाल है तो पुरूद करने से नुकसान किसका होता है अगर छुटी सी बात है घरवालों ने कहा उसको आप एकसेप्ट करेंगे हाँ भाई हमारे कारण हुआ है लेकिन आगे से हम कोसिस करेंगे कैसा घरवाली में देखें आपको एकसेप्ट करते हैं लेकिन जितना लड़ेंगे उतना और उलशते चली जाएंगे चार बार वो कहेंगे आठ बार आप कहेंगे यह चलते रहेगा प्रोसेस कि और कुछ प्रसन किसी के मन में अब में प्रस्ट पूछेंगे कुछ मन में विचार चल रहे हो तो पूछिए पिर आगे हम बात करें कोई विचार कुछ उल्जन किसी के मन में क्योंकि हमको पता है आपके अंदर बहुत सब चीज़े भरी पड़ी हैं यही मौका है निकालने का क्योंकि यहां पे ना घर वाले हैं ना कोई है हम आप हैं तो हम आप अराम से बाते कर सकते हैं आमने सामने तो जो भी मन में उल्जन चल आओ जो भी सवाल हो आप मेरे से बेदड़क पिस ओफ माइड कैसे मिले सार पीस ओफ माइड आपको तभी मिलेगा जब दिल से आपकी इच्छा हो कोई काम करने की जो आपका दिल कहें और वही काम अगर आप करेंगे ना तो आपको पीस ओफ माइड जिसमें आपको बहुत मजा है जैसे क्या है कि किसी को पढ़ाने में मजा आता है किसी को बात करने में मजा आता है किसी को क्रिकेट चलने में मजा आता है तो अगर किसी किसी को बिजनेस करने में मजा आता है तो वह चीज ऐसा होता है कि जब आपको बहुत थके हारे हो बहुत ज्यादा जब आप ठके आ रहे हो फिर भी लोग कहें कि आपको ये काम करना है आप खड़े हो जहां भी है ये काम हम पर सकते हैं इसमें आपको मज़ा आता तब जीवन में आपके हमेशा सुकून रहेगा लेकिन क्या हो कि जब आप दूसरे क्या थोपे हुए काम करें मतले हैं कि आपको मन कर रहे डॉकटर बने का घर वाले इंजिन्यर कर बहर इंसान का कुछ न कुछ रहता है, इसमें कुछ चीज ऐसी होती है जिसमें आपको बहुत अच्छा लगता है, जैसे अगर आप टीचर हैं, गरीब बच्चों को पढ़ाईए, देखी कितना सुकुर मिलता है, डॉक्तर हैं, तो कभी-कभी गरीब बच्चों, गरीब अगराईए, तो क्या हो कि हमेंजा पेचैन रहें हैं, इस यान है मुझे एक चीज था, मैंने संस्क्रित न कुछ था, मैं आपको पड़ीदी संस्क्रित पढ़ीगी, अधिन हो जाएगे हैं, अधिन हुद्धा बच्चेज अधिन हो जाएगे, एक चीज बचा था, अधिन तो लाइप में हमेशा क्या है कि हमको देने की कोशिश कभी है कर गारइप में हुआ को ऩनी से वहे हुआ तो तनी अ पहर एद प्रकें की नुक्ति होटीश Спूलब थे से लिए कर दे डाँ कर्पनति हो असे से प्रकें ने ने देखिए जैसे क्या है नियम है आप इस चीज को समझे है आपको हर चीज मिलेगा सबको यहाँ पर घग से बात करवा जाता है आमने सामने पेट के बात करवा जाता है हर इंसान से बात करवा जाता है तो हर चीज का एक नियम बना हुआ है, हम समझ रहे हुए उस चीज को, जैसे आप कह रहे हैं, आप कह रहे हैं, लेकिन आप के जैसे हो सब्सक्राइब कोई दूसरा पेसेंट है, जैसे यहां पे इतने लोग हैं, तो अगर आपके लिए नियम बदलेगा, तो दूसरा तो हाँ जहां तक आपकी बाते हैं, सारी बाते होती हैं, आपको सब कुछ मिलेगा मौका, बात करने के लिए मौका मिलेगा, यहां से जाने के लिए मौका मिलेगा, हर चीज मिलेगा, आपको यहां पे आप सुधरने के लिए आएं, एक लिमिट समय के बाद आप यहां से चले जाएंगे उसके बाद आपको अपना जीवन हो जाएगा उसके लिए हम कर बात कर लेंगे उसके लिए आपको परिशान नहीं हो नहीं हो रहे है इसके इनका कितना दिन हुआ है हम बात कर लेते हैं कि जैसे क्या होता है कि जब हम बात कर लेते हैं कि तो सुकून से हैं लेकिन जब दर से को माइना तो कम से कम दो दिन बेचयाँ में कि वो लघाव तो फोभाव होता है न है कि फिर मॉस् सर नहीं सचेंगे हमें घर के बारे में सोचेंगे अगर आप पेरे पोजिक्टर देसा बहुत पाइले वांगे जाता है यहां कि अमार दस्पंदर दिलों के आपाट भी है सब बहुत ज्यादा आता है तेक मात नहीं जबाता है अच्छा थीक है आप लोगी जो समस्या हो कही लिए गर और दने आता हैं में कृकरण जो आता है नच poulaसे हो प्याद के बाहब हैं अपिस सब आता है ज circuits जांपे अगा इन शार सबाशने मेelाइन झाल झाल झाल